विश्व के अन्य देशों से भारत में पाम तेल का आयात शुरू होने से खाद्य तेल की कीमतों में लगातार गिरावट आ रही है, जिससे आम लोगों को राहत है। पिछले पंद्रह दिन से सोयाबीन रिफाइंड तेल में पैंतीस रुपये प्रति लीटर की गिरावट दर्ज की गई, जबकि sarson तेल में तीस रुपये प्रति लीटर की गिरावट आई है। वहीं दूसरी ओर अरहर, मूंग और उड़द दाल के साथ चावल के भाव में तेजी देखने को मिली है। पाम oil मलेशिया, इंडोनेशिया से आता है और सोया oil ब्राजील और शिकागो, अर्जेंटीना से आता है। दरअसल रूस यूक्रेन युद्ध के कारण अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बने हालात और इंडोनेशिया द्वारा निर्यात रोकने से कीमतों में तेजी देखने को मिली थी। कुछ दिन से देश में तेल का आयात अधिक होने के कारण इनके दामों में गिरावट आ रही है। पंद्रह दिन पहले तक खुले बाजार में सोया रिफाइंड 160 से 170 रुपए लीटर था, जो गिरकर 125 से 130 रुपए लीटर रह गया है। वहीं sarson तेल के दाम भी 180 से 190 रुपए लीटर थे, जो अब गिरकर 140 से 130 रुपए लीटर आ गए हैं। उधर दालों में उछाल देखने को मिला है। पिछले कुछ दिनों में अरहर, मूंग और उड़द दाल के साथ चावल 10 से 15 रुपए किलो तेज हो गया है। पंद्रह तीन दिन पहले अरहर दाल एक सौ दस रुपए किलो थी, वो अब 120 हो गई है और इसी प्रकार छियासी रुपए बिकने वाला मूंग सौ रुपए पहुंचा है। नब्बे रुपए किलो की उड़द दाल सौ रुपए पर पहुंच चुकी है। वहीं 25 किलो चावल जो कि पिछले दिनों नौ सौ रुपए का था, अब 1050 पर देखने को मिल रहा है। दरअसल व्यापारी बारिश के मौसम में डालडा, sarson, रिफाइंड सहित अन्य खाद्य तेलों का स्टॉक कर लेते थे ताकि आगामी शादी विवाह के सीजन में इसे बेचकर अच्छी खासी रकम कमाई जा सके। लेकिन इस बार लगातार तेल की कीमतों में गिरावट से व्यापारी स्टॉक करने से डर रहे हैं, क्योंकि पिछले पंद्रह दिन से लगातार खाद्य तेलों की कीमतों में गिरावट देखने को मिल रही है। Bureau report, market times TV.